हेलो बच्चों, तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ Polynomials. आज मैं आपको पढ़ाऊंगा क्लास 10 का पॉलिनोमियल। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, देर नहीं करते हैं। Polynomials, Polynomials क्या होता है? तो Polynomials को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? Polynomials को हिंदी में हम लोग बहुपद कहते हैं। पद है जो Polynomials होता है वो दो वर्ड से मिलकर बना होता है। फर्स्ट एक है पोली, एक क्या है पोली, और एक है नोमियल। नोमियल ये दो वर्ड से मिलकर बना होता है। पॉलिनोमियल जो होता है वो दो वर्ड से मिलकर बना होता है। एक होता है पोली जिसको हम लोग बहु बोलते हैं, एक होता है नोमियल जिसको हम लोग पद बोलते हैं। पोली का मतलब होता है मेनी। पोली का मतलब क्या हो गया? मेनी, मीन्स बहु का मतलब हो गया मेनी, बहुत सारा। और नोमियल्स का मतलब होता है टर्म्स। नोमियल्स का मतलब क्या होता है? टर्म्स। इसको हम लोग पार्ट्स भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? पार्ट्स भी बोल सकते हैं। यानी पद का मतलब हो गया टर्म्स। यानी पॉलिनोमियल क्या हो गया? तो पॉलिनोमियल दो वर्ड से मिलकर बना होता है, एक होता है पोली और एक होता है नोमियल्स। मेनी का मतलब क्या हो गया? पोली, और नोमियल्स का मतलब हो गया टर्म्स या पार्ट्स। तो हम मेनी का मतलब बहुत सारा, तो इसको हम लोग अभी छोड़ देते हैं, बहुत सारा मतलब बहुत सारा। हम लोग आते हैं टर्म्स में, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं? पार्ट्स बोलते हैं। हम लोग जो पॉलिनोमियल पढ़ेंगे, इस पॉलिनोमियल से हम लोग को टर्म्स को पहले समझना है कि टर्म्स होता क्या है। तो हम लोग चलिए टर्म्स को समझते हैं कि टर्म्स क्या होता है, जिसको हम लोग पार्ट्स बोलते हैं। टर्म्स जो होता है वो दो चीज़ से मिलकर बना होता है। टर्म्स जो होता है वो दो चीज़ से मिलकर बना होता है। एक होता है रियल नंबर और एक होता है वेरिएबल। पहला जो है रियल नंबर होता है और एक वेरिएबल होता है। हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं? टर्म्स के बारे में। तो टर्म्स जो होता है वो दो चीज़ से मिलकर बना होता है, एक होता है रियल नंबर और एक होता है वेरिएबल। जैसे कि अगर हम लोग लिख दें वेरिएबल में क्या क्या आता है, जैसे हम लोग लिखते हैं एक्स वाई जेड, ये सबको हम लोग क्या मानते हैं? वेरिएबल मानते हैं। और रियल नंबर तो आपने पढ़ा ही होगा, 6 7 8 9 10 क्लास में भी आपने पढ़ा होगा फर्स्ट चैप्टर में रियल नंबर। तो रियल नंबर हम लोग क्या बोलते हैं? देखिए जैसे अगर हम लोग लिखते हैं टू एक्स, तो ये एक क्या है? टर्म्स हो गया। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या है, एक्स क्या है? वेरिएबल है, और टू क्या है? एक रियल नंबर है। तो ये क्या हो गया? एक टर्म्स हो गया। अगर हम लोग लिखते हैं नाइन एक्स, तो ये क्या है? एक टर्म्स है। क्यों? क्योंकि नाइन जो है वो एक रियल नंबर है और एक्स क्या है? एक वेरिएबल है। हम लोग लिखते हैं फाइव वाई स्क्वायर, तो फाइव क्या है? एक रियल नंबर है और वाई जो है क्या है? एक वेरिएबल है। तो ये हो गया आपका क्या? टर्म्स। तो टर्म्स आपको समझ में आ गया। अब देखते हैं हम लोग जो वेरिएबल होता है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं वेरिएबल। तो जो वेरिएबल होता है ना, उसका जो पावर होता है वो पॉजिटिव इंटीजर कुछ भी हो सकता है। याद रखना है कि ये नॉन नेगेटिव इंटीजर कभी नहीं होना चाहिए। वेरिएबल का जो पावर है वो नॉन नेगेटिव इंटीजर कभी नहीं होना चाहिए। मतलब क्या, देखिए क्या पढ़ रहे हैं टर्म्स। टर्म्स क्या होता है? तो रियल नंबर और वेरिएबल मिल के बनता है, और दोनों जो है वो किससे कनेक्ट होता है, इनटू के फॉर्म में कनेक्ट होता है। जैसे अगर हम लोग लिख दिए फाइव एक्स, ये हो गया रियल नंबर और एक्स क्या हो गया, वेरिएबल हो गया, और दोनों किस चीज़ से कनेक्ट है, इनटू के साथ कनेक्ट है, यानी दोनों के बीच में इनटू लगा हुआ है। तो हमेशा जो टर्म्स होता है वो रियल नंबर और वेरिएबल से मिलकर बना होता है और दोनों जो होता है वो इनटू के साथ में कनेक्ट होता है। जैसे हम लोग कोई भी एग्जांपल ले लेते हैं, nine x, five x, six x, seven x, कुछ भी हम लोग ले लिए तो real number variable, real number variable, real number variable, और दोनों जो है इनटू के साथ में कनेक्ट है, तो इसको हम लोग कहते हैं टर्म्स। और इसका जो यहाँ पर वेरिएबल है वो वेरिएबल का जो पावर है वो नॉन नेगेटिव इंटीजर नहीं होना चाहिए, यानी कि कोई भी वेरिएबल अगर हम लिखें एक्स वाई जेड कुछ भी, उसका जो पावर है वो हमेशा पॉजिटिव इंटीजर ही होना चाहिए, नॉन नेगेटिव इंटीजर कभी नहीं होना चाहिए। यानी कि अगर हम लोग एग्जाम्पल देते हैं अगर टू एक्स, ये कुछ भी जो है वो क्या है, ये इसका जो पावर है वो नेगेटिव है, तो इसका पावर कभी भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए, यानी कि वेरिएबल का पावर नेगेटिव नहीं होना चाहिए, नॉन नेगेटिव इंटीजर कभी नहीं होना चाहिए, हमेशा क्या होना चाहिए, पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। इस तो बच्चों आपको ये समझ में आ गया। अब हम लोग आगे समझते हैं डिग्री ऑफ टर्म्स क्या होता है। Degree of terms, degree of terms क्या होता है, तो डिग्री ऑफ टर्म्स हम लोग चलिए समझते हैं। जैसे अगर हम लोग लिखे हैं सिक्स, तो बच्चों हम लोग क्या समझ रहे हैं, degree of terms. Degree of terms क्या होता है, तो डिग्री ऑफ टर्म्स होता है जो वेरिएबल होगा ना, तो जो वेरिएबल का जो मैक्सिमम पावर होगा, जो हाईएस्ट पावर होता है, वही होता है डिग्री ऑफ टर्म्स, यानी टर्म्स का जो डिग्री है। जैसे यहाँ पर हम लोग समझते हैं, जैसे सिक्स एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर वेरिएबल कौन है, तो वेरिएबल एक्स है, इस एक्स का मैक्सिमम पावर क्या है, टू है, तो इसका डिग्री क्या हो गया, टू हो गया। यहाँ पर वेरिएबल कौन है, वाई वेरिएबल है, और इसका पावर क्या है, मैक्सिमम टू है, ट्वेंटी वन है, तो इसका डिग्री क्या हो गया, ट्वेंटी वन। यहाँ पर वेरिएबल कौन है, जेड है, तो जेड का पावर क्या हो गया, ट्वेल्व, तो इसका डिग्री हो गया ट्वेल्व। इसका डिग्री क्या हो जाएगा, इसका डिग्री हो जाएगा थ्री, यानी कि पावर जो है वही उसका क्या है, डिग्री है। तो आपको डिग्री ऑफ टर्म समझ में आ गया। बट ये भी दो तरह का होता है, चलिए हम लोग और समझते हैं आगे इसको। तो बच्चों देखिए यहाँ पर हम लोग समझते हैं कि इसका डिग्री क्या होगा। इसका डिग्री समझ में आ गया, एक्स वेरिएबल का जो पावर होगा वो क्या होगा, उसका डिग्री होगा। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ गौर कीजिए, यहाँ पर आपको वन वेरिएबल नहीं दिख रहा है, यहाँ बहुत सारा वेरिएबल दिख रहा है। जैसे हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन में देख रहे हैं तो फर्स्ट क्वेश्चन में एक वेरिएबल नहीं है, फर्स्ट क्वेश्चन में देखें यहाँ दो दो वेरिएबल है, एक्स भी एक वेरिएबल है, वाई भी क्या है, वेरिएबल है, तो दो वेरिएबल है। तो आपको हम क्या बोले थे अभी, डिग्री। तो डिग्री क्या होता है, जिसका, जिस वेरिएबल का जो पावर होगा वो क्या होगा, उसका डिग्री होगा। तो यहाँ पर तो दो दो वेरिएबल है, तो इस वेरिएबल का पावर लें या इस वेरिएबल का पावर हम लोग लेंगे। अगर आप बोलेंगे सर वाई का जो पावर है, वाई क्या है, वेरिएबल है, तो इसका पावर थ्री है तो इसका डिग्री थ्री होना चाहिए, बट नहीं, ऐसा नहीं होगा।
जो वेरिएबल होगा सभी वेरिएबल्स के पावर को हम लोग सम कर देंगे, वही उसका डिग्री होगा। तो इसका डिग्री क्या हो जाएगा, इसका डिग्री, इसका पावर थ्री है, इसका पावर कुछ नहीं है तो वन है, तो टोटल फोर हो गया, तो इसका डिग्री फोर हो जाएगा। इसका वेरी, ये एक्स भी वेरिएबल है, वाई भी वेरिएबल है, तो दोनों का दोनों वेरिएबल का जो पावर है उसको हम लोग ऐड कर देंगे, वो उसका डिग्री हो जाएगा। तो इसका इसका पावर क्या हो गया टू, इसका पावर थ्री, तो इसका डिग्री क्या हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे, फाइव इसका डिग्री हो जाएगा। इसका डिग्री क्या होगा, इसका पावर सिक्स है, इसका वन है, इसका वन है, तो टोटल कितना हो गया एट, तो इसका डिग्री एट हो जाएगा। इसका डिग्री आप हमको कमेंट्स करके बताएं, तो आप मुझे कमेंट्स करके बताइए इसका डिग्री क्या होगा, फटाफट जल्दी से। चलिए अब हम लोग आगे समझते हैं, जल्दी से तो कमेंट्स करके पहले बताइए। ओके चलिए अब हम लोग आगे समझते हैं। तो बच्चों हम लोग एक ना एक बहुत सारा इंपॉर्टेंट एक नोट मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैं लिखता हूँ फाइव, ठीक, तो आप मुझे बताइए कि ये फाइव जो है एक टर्म्स है या नहीं है, ठीक। तो आपको पता होना चाहिए कि फाइव जो है ना एक कांस्टेंट है, बट ये एक टर्म्स भी है, याद रखिएगा। फाइव जो है, कोई भी जो एक सिंगल डिजिट होता है वो क्या होता है, टर्म्स होता है। आपको पता है कि ये कांस्टेंट है, I know कि ये कांस्टेंट है, बट ये एक टर्म्स भी है। अब मैं इसको आपको प्रूफ करके दिखाता हूँ कि ये टर्म्स कैसे है। देखिए आपको ये चीज़ पता होगा कि किसी भी वेरिएबल का जो पावर होता है वो जीरो है, उसका वैल्यू हमेशा वन होता है, ये आपको पता होगा। किसी भी वेरिएबल का जो पावर है अगर जीरो है तो उसका वैल्यू हमेशा वन होता है। तो देखिए यहाँ पर ये टर्म्स क्यों है, हम आपको टर्म्स का, मैं आपको क्या बताया था अभी टर्म्स का डेफिनेशन। टर्म्स किसको बोलते हैं, दो चीज़ से मिलकर बना होता है। टर्म्स जो होता है वो दो चीज़ से मिलकर बना होता है, एक रियल नंबर और एक वेरिएबल। तो रियल नंबर और वेरिएबल को हम लोग मिक्स कर देंगे तो वो टर्म्स बन जाएगा। जैसे ये क्या है, रियल नंबर है, और ये क्या है, एक वेरिएबल है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए, यानी कि दोनों जो है वो इनटू के साथ में कनेक्ट होता है। तो ये क्या हो गया आपका, एक टर्म्स हो गया। तो फाइव भी एक टर्म्स है। आप बोलेगा सर यहाँ तो वेरिएबल नहीं है तो फिर ये टर्म्स कैसे हो गया। अब मैं आपको इसको प्रूफ करके दिखाता हूँ कि ये टर्म्स क्यों होता है। तो देखिए ये फाइव है, अगर मैं फाइव के साथ में एक्स का पावर जीरो लगा देता हूँ, ठीक, तो एक्स का पावर जीरो, ये हो गया फाइव मल्टीप्लाई एक्स का पावर जीरो, एक्स का पावर जीरो का वैल्यू हमेशा वन होता है, तो ये वन हो गया। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो गया, फाइव। अब देखिए ये फाइव है तो फाइव के साथ में एक्स का पावर जीरो लगाएं तो फाइव, ये क्या है, फाइव एक रियल नंबर है, तो फाइव रियल नंबर है और एक्स क्या है, वेरिएबल है। तो रियल नंबर के साथ में वेरिएबल है, तो रियल नंबर के साथ में अगर वेरिएबल है और दोनों कनेक्ट है मल्टीप्लाई के साथ में, तो ये क्या होगा, एक टर्म्स होगा। तो फाइव जो है ना एक टर्म्स है, फाइव क्या है, एक टर्म्स है। क्यों? क्योंकि फाइव के साथ में एक्स वेरिएबल है, तो एक्स जब वेरिएबल है तो इसका पावर जीरो है, तो किसी भी वेरिएबल का पावर अगर जीरो होता है तो उसका वैल्यू हमेशा वन होता है। तो फाइव इंटू वन फाइव हो गया, यानी कि ये एक टर्म्स है।
ओके, अब मान लीजिए थ्री है तो थ्री भी एक टर्म्स होगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर x का पावर जीरो लिख सकते हैं, x का पावर जीरो लिख सकते हैं। तो थ्री, अब थ्री के साथ में x लगा हुआ है तो ये टर्म्स हो गया। चूँकि कोई भी रियल नंबर के साथ में अगर वेरिएबल कनेक्ट है इंटू के साथ में तो वो क्या होता है, एक टर्म्स होता है। तो थ्री इंटू एक्स का पावर जीरो वन होगा, तो थ्री वन जा थ्री, यानी थ्री भी क्या हो गया, एक टर्म्स हो गया। चूँकि थ्री के साथ में हम तो एक्स तो लिखे ही हैं, चूँकि ये, ये क्या है, रियल नंबर, रियल नंबर के साथ में हम वेरिएबल लगा दिए, तो रियल नंबर के साथ में अगर हम वेरिएबल लगा दिए तो दैट इज कॉल्ड टर्म्स. तो ये एक टर्म्स है। तो ये समझ में आ गया आपको।
तो बच्चों
अब हम लोग जानते हैं कि पॉलिनोमियल है क्या, पॉलिनोमियल का कंडीशन क्या क्या होना चाहिए। अगर आपको एक क्वेश्चन एग्जाम में दे दिया पॉलिनोमियल का, तो आप कैसे पहचानिएगा कि ये पॉलिनोमियल का ही क्वेश्चन है, उसका कुछ कंडीशन होता है। तो चलिए हम लोग कंडीशन को देखते हैं कि किस कंडीशन को फॉलो करके हम लोग समझ सकते हैं कि ये एक पॉलिनोमियल है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कंडीशन ऑफ पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल का पहला कंडीशन क्या होना चाहिए, तो कॉम्बिनेशन ऑफ मेनी टर्म्स, बहुत सारे टर्म्स का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। यानी बहुत सारे टर्म्स है उसका कॉम्बिनेशन अगर हम लोग कर देते हैं तो वो एक पॉलिनोमियल बन जाता है। मैंने क्या बताया आपको, कॉम्बिनेशन ऑफ मेनी टर्म्स, ठीक। पॉलिनोमियल में क्या होना चाहिए, बहुत सारे टर्म्स का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, और सारा जो टर्म्स रहेगा, सारा जो टर्म्स रहेगा वो क्या रहेगा, प्लस और माइनस के साथ में कनेक्ट रहेगा। तो ये हो जाएगा आपका पहला कंडीशन पॉलिनोमियल का। सेकंड कंडीशन क्या होता है, पावर ऑफ वेरिएबल्स हमेशा नॉन नेगेटिव इंटीजर होना चाहिए। जो भी पॉलिनोमियल होगा उस पॉलिनोमियल का जो वेरिएबल होगा, उस वेरिएबल का जो पावर होगा वो नॉन नेगेटिव इंटीजर होना चाहिए, यानी नेगेटिव नहीं होना चाहिए। हमेशा क्या होना चाहिए, जीरो से लेकर के वन टू थ्री फोर फाइव कुछ भी हो सकता है, टेन इन्फिनाइट तक कुछ भी हो सकता है, बट वो क्या होना चाहिए, हमेशा पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। पावर, वेरिएबल का पावर, ये हो गया आपका सेकंड कंडीशन। थर्ड कंडीशन क्या होना चाहिए, उसमें एक कांस्टेंट भी होना चाहिए, तो ये थर्ड कंडीशन हो गया। फोर्थ कंडीशन क्या होता है, फोर्थ कंडीशन होता है कि decreasing order of variables power, variable का जो पावर होता है वो हमेशा डिक्रीजिंग ऑर्डर में होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग देखते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म। ये चारों कंडीशन को मिला करके क्या बनता है, एक स्टैंडर्ड फॉर्म बनता है Polynomials का। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, ये एक फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है और ये थर्ड टर्म है। तीन टर्म्स यहाँ दिया हुआ है। इन तीनों टर्म्स का कॉम्बिनेशन अगर हम कर देते हैं तो क्या बन जाएगा, वो एक पॉलिनोमियल बन जाएगा। लेकिन इसको तो हम लोग कॉम्बिनेशन कर देंगे, कंबाइन कर देंगे, बट किसमें, डिक्रीजिंग ऑर्डर में करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं, सबसे पहले हम लोग किसको लिखते हैं, जिसका पावर हाईएस्ट होता है, क्योंकि हम लोग डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखेंगे। तो मैक्सिमम पावर क्या है, नाइन एक्स स्क्वायर। तो बच्चों मैंने क्या बताया अभी आपको कि जिसका पावर मैक्सिमम होगा उसको पहले लिखेंगे। तो किसका पावर मैक्सिमम है, इसका पावर मैक्सिमम है, तो इसको पहले लिख दिए, ठीक। उसके बाद इसका पावर क्या है, वेरिएबल का पावर कुछ नहीं है तो वन है, तो अब इसको हम लोग लिखेंगे माइनस फाइव एक्स। फिर किसको लिखेंगे, ये माइनस थ्री। तो ये क्या हो गया आपका, एक पॉलिनोमियल हो गया। क्यों, इसी को हम लोग बोलते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म। क्या बोलेंगे इसको, पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म। तो बच्चों आपको आई होप कि आपको पूरा पॉलिनोमियल का जो कंसेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको क्या करूँगा, ये Polynomials का फर्स्ट पार्ट था, सेकंड पार्ट में आपको जल्दी ही लेकर आऊँगा। तो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स करके बताएं, और आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। Thank.